Hello friends, Kuldeep Jain official में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी के 30 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन आपके CTET परीक्षा में आए हुए क्वेश्चन होंगे। तो इन क्वेश्चन को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि CTET में एग्जाम का लेवल क्या होता है, क्वेश्चन की डिफिकल्टी लेवल क्या होती है, किस टॉपिक से आपको अधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, यदि आपने मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो उनको भी आप मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। तो आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बाल्यावस्था की अवधि में विकास, during the period of childhood development. आपको बताना है कि बाल्यावस्था में विकास की स्थिति क्या होती है। धीमी गति से होता है और उसे मापा नहीं जा सकता। तो बाल्यावस्था में विकास धीमी गति से नहीं, तेज गति से होता है और उसे मापा एकदम से तो नहीं माप सकते, लेकिन उसको अंदाजा लगाया जा सकता है। बहुस्तरीय और मिश्रित होता है, is multi layered and complex. तो ये हो सकता है इसका आंसर। बाल्यावस्था में विकास में केवल परिणात्मक परिवर्तन होते हैं, तो ऐसा नहीं है, परि, परिणात्मक और गुणात्मक दोनों होते हैं। ठीक है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों तरीके के परिवर्तन बाल्यावस्था में देखे जा सकते हैं। विकास अनियमित और असंबद्ध होता है, तो ये गलत हो जाएगा। विकास डिसऑर्डर नहीं होता, ऑर्डरली होता है और डिसजॉइंटेड होता है, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसका मतलब विकास है वह बहुस्तरीय और मिश्रित होता है। हमने कल की वीडियो में ही देखा था कि विकास क्या होता है, जन्म से पूर्व शुरू होता है और गर्भावस्था गर्भावस्था से शुरू होता है और आपके मृत्यु तक विकास चलता रहता है, जीवन पर्यंत विकास की अवस्था चलती रहती है। तो बाल्यावस्था में भी विकास कैसा होता है, बहुस्तरीय होता है, मल्टी लेयर्ड होता है और मिश्रित होता है। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, निकटस्थ विकास का क्षेत्र क्या है? Zone of proximal development is. तो जेड पी डी आपने इसका नाम सुना होगा। जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट निकटस्थ विकास का क्षेत्र होता है कि बच्चों के वर्तमान स्तर पर स्वतंत्र प्रदर्शन और वयस्क व अधिक कौशल वाले समकक्षियों की सहायता से बच्चे द्वारा उपार्जित किए जाने वाले प्रदर्शन के मध्य का क्षेत्र कहलाता है आपका जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। एक ऐसा क्षेत्र जहां तक बच्चे अपना विकास स्वयं कर सकते हैं, चाहे वह किसी बड़ों से अपने ज्ञान का निर्माण करें, चाहे स्कूलों में स्कूल में करें, या फिर चाहे वह अपने परिवार से करें, कहीं से भी करें, उस क्षेत्र को बोला जाता है निकटस्थ विकास का क्षेत्र। वहां आप वहां तक बच्चे का सर्वांगीण विकास होता है, तो उस क्षेत्र को बोला जाता है निकटस्थ विकास का क्षेत्र या फिर जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। तो the area between a child's current level of independent performance. Independent मतलब स्वतंत्र रूप से जहां पर विकास करता है, and the level of performance that the child could achieve with the help of adults and more skilled peers. तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में क्या करते हैं या फिर क्या उनका एक तरीके से लक्षण हो जाता है या फिर अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था की विशेषताएं क्या हैं। तो हमने जीन पियाजे की चार अवस्थाएं देखी थी, कल भी देखी थी। पहली अवस्था होती है पूर्व संवेदी गामक अवस्था। पहली होती है संवेदी गामक अवस्था या फिर इसे इसी को बोलते हैं सेंसरी मोटर स्टेज। दूसरी जो अवस्था होती है वह होती है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। क्या होती है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या फिर इसी को बोला जाता है प्री ऑपरेशनल स्टेज। तीसरा होता है संक्रियात्मक या फिर मूर्त संक्रियात्मक जिसको बोलते हैं कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। और चौथी होती है अमूर्त या फिर औपचारिक, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। ये इस पियाजे के द्वारा चार अवस्थाएं दी गई थी। पहली अवस्था में बच्चे अपने हाथ पांव से, हाथ और पैर से अपने जो भाव हैं या फिर रो करके अपने जो भाव हैं प्रदर्शित करता है, अपनी क्रियाएं करता है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में बच्चे क्या करते हैं, अपने शारीरिक रूप से तो कोई क्रिया करने लगते हैं, लेकिन वह तर्क, संक्रिया का मतलब तर्कपूर्ण, तो तर्क वह उसके जीवन में अभी नहीं आता। ये जो अवस्था है तर्क से पहले की अवस्था है। और मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में यह तर्क तो करने लगते हैं, लेकिन उसके मूर्त जो उसके सामने वस्तुएं दिख रही हैं कॉन्क्रीट रूप में उसका तर्क जाहिर होता है। और औपचारिक या अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में क्या होता है कि बच्चे अमूर्त रूप से तर्क करने लगते हैं। तो आपसे पूछा ही है कि वह कौन सी अवस्था है जहां पे बच्चे अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में क्या करने लगते हैं, तो वह क्या करेंगे, परिकल्पित निगमना, निगमनात्मक तर्क और प्रतिज्ञप्ति चिंतन करने में समर्थ हो जाते हैं। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। Are capable of hypothetico deductive reasoning and propositional thought. Option one इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स I hope ये आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लॉरेंस कोहलबर्ग की नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था में जब वह विश्वास करता है कि वर्तमान सामाजिक प्रणाली को संक्रिया पूर्वक बनाए रखने से धनात्मक मानवीय संबंध और सामाजिक वर्ग सुरक्षित रहता है। तो आपको बताना है कि लॉरेंस कोहलबर्ग की किस नैतिक विकास की अवस्था में वह विद्यार्थी है। तो दंड और आज्ञा पालन अभिविन्यास तो इसमें नहीं होता है। दंड और आज्ञा पालन अभिविन्यास में क्या होता है कि जब बच्चा डरता है कोई काम करने में कि इससे पुरस्कार मिलेगा, इससे ये काम करने से दंड मिलेगा, तो उस अवस्था में माना जाता है। वह है सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास में। उसको ये पता चल गया है कि समाज के द्वारा कौन से व्यवहार को एक्सेप्ट किया जाता है और कौन से व्यवहार को एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, तो समाज के अनुसार वह व्यवहार करता है। जो समाज द्वारा व्यवहार को अनुग्रहित किया जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है, उस व्यवहार को करने में वह सक्षम हो गया है। तो सामाजिक क्रम व्यवस्था अभिविन्यास की स्थिति में वह अभी रहता है। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, the socio order maintaining orientation, इस जो अवस्था में है बच्चा अभी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा बुद्धि के प्रकार और अंतःस्थिति अनुपालन संभावना के अनुसार सही है? आपको यहाँ पे दिए हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सी बुद्धि किसके पास होती है। तो चार जोड़े दिए हैं, आपको बताना है कौन सा इसमें सही है। तो स्थानिक बुद्धि, स्थानिक बुद्धि जो है किसके पास होती है? मनोवैज्ञानिक के पास होती है तो नहीं। स्थानिक बुद्धि होती है आपकी मूर्तिकार, चित्रकार जो हैं, इनके पास क्या होती है? स्थानिक बुद्धि, या फिर इसी को बोला जाता है स्पेक्टिकल इंटेलिजेंस। ये तो गलत हो गया। अंतर्वैयक्तिक बुद्धि विक्रेता के पास होती है, ऐसा नहीं है। भाषिक बुद्धि, भाषिक बुद्धि किसके पास होती है? लेखक के पास होती है। किसके पास होती है? लेखक के पास होती है, कवि के पास होती है, तो ये भी नहीं होगा। और शारीरिक गति बुद्धि या संवेदनाता, बॉडीली काइनेटिक्स जो है वह होती है एथलीट के, एथलीट के पास, खिलाड़ी के पास, तो यही सही हो जाएगा। शारीरिक गति जो बुद्धि होती है वह किसके पास होती है? खिलाड़ी के पास होती है, तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा। हावर्ड गार्डनर के अनुसार शारीरिक गति जो संवेदना है या संवेदी बुद्धि है वह किसके पास होगी? खिलाड़ी के पास होगी। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, लेव वायगोत्स्की के अनुसार बच्चे के संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बच्चे भाषा अधिग्रहण यंत्र द्वारा भाषा सीखते हैं। बच्चों का संज्ञानात्मक विकास चरणों में होता है। स्कीमा के परिपक्वन से बच्चों में संज्ञानात्मक विकास अग्रसर होता है। तो स्कीमा जो वर्ड है ये किसके द्वारा दिया गया था? पियाजे के द्वारा। तो यहाँ पे स्कीमा का कोई अर्थ नहीं होगा।
बच्चों का संज्ञानात्मक विकास चरणों में होता है, तो ऐसा लेव वाइगोत्स्की नहीं बताते हैं। भाषा अधिग्रहण जो है किसी यंत्र के द्वारा होता है, ये सभी नहीं है। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो यही सही है। Language plays a important role in cognitive development of children according to the Lev Vygotsky. तो ऑप्शन वन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा कि संज्ञानात्मक विकास में भाषा की एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक प्रगतिशील कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान अधिगमकर्ताओं का मूल्यांकन बच्चों के अधिगम में सहायक नहीं है, ऐसा गलत है। जो अधिगम है, अधिगम के अधिगमकर्ताओं का मूल्यांकन बच्चों के अधिगम में सहायता करता है, तो ये गलत हो जाएगा। बच्चों की अधिगम प्रक्रिया में रुकावट उत्पन्न करता है, तो ऐसा नहीं है। आप बच्चों की परीक्षा लेते हैं, बच्चों से प्रश्न पूछते हैं, ये अधिगम प्रक्रिया में रुकावट थोड़ी बनेगा, आपको जानने में मदद करेगा कि बच्चों को कहाँ चीज, किस चीज में परेशानी हो रही है। अभिभावकों को प्रतिपुष्टि देने के प्रयोजन से बेहद सफल, कम सफल व असफल विद्यार्थियों को पहचानने में सहायक। तो हम बच्चों को लेबलिंग करने में कि ये बच्चा सफल है, ये असफल है, ये कम सफल है, इसके लिए हम मूल्यांकन नहीं करते हैं, तो ये भी गलत है। बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि यह बच्चों की समझ की जानकारी देता है और अध्यापिका को अपने शिक्षा शास्त्र पर विचार करने में सहायता करता है। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो आपका असेसमेंट है वह क्या करता है, is very important since it gives insights into children's understanding and helps the teacher to reflect on their on her pedagogy। कि बच्चा किस तरीके से सीखता है, किस तरीके का हमारी परीक्षा की जो मेथड होनी चाहिए, पढ़ाने की जो विधि होनी चाहिए, शिक्षण विधियां होनी चाहिए, इस पर आप विचार कर सकते हैं और अपनी जो शिक्षा शास्त्र है या पेडागॉजी है उसको सुधार सकते हैं। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कक्षा में सभी लिंगों में जेंडर रूढ़िवादिता कम करने और विकास के विस्तार की संभावनाओं को बढ़ाने के लिए प्रभावी पद्धति कौन सी है? आप किस तरीके से जेंडर बायोसिस, जेंडर स्टीरियोटाइप्स को कम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं? तो उसके लिए यहाँ पे सबसे प्रभावी जो कार्य है वह कौन सा है आपको बताना है। लिंगों के जैविक अंतरों की उपेक्षा करना और उन्हें अस्वीकार करना, to ignore and dismiss biological differences among the sexes. आप ऐसा नहीं कर सकते कि जो अपेक्षा कर सकें। समाज में चित्रित लिंग भूमिकाओं को प्रबल करना, ऐसा भी नहीं है, इससे और जेंडर स्टीरियोटाइप को बढ़ावा मिलेगा। एक ही लिंग के योग्य समूह बनाना, ऐसा नहीं है, ये वर्गीकरण की श्रेणी में आ जाएगा। बच्चों को अलग अलग करने की कि लड़के अलग कर दिए जाएं, लड़कियां अलग कर दी जाएं, गलत हो जाएगा। क्रियाकलाप के लिए मिश्रित लिंग समूह बनाना और विचार विमर्श को प्रोत्साहन करना, यही सही हो जाएगा। Form mixed sex activity groups and promote discussions. आप क्या करेंगे, कुछ लड़के और कुछ लड़कियों का एक साथ समूह बनाएंगे, उनको एक साथ समूह में कार्य करने के और विचार विमर्श करने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, तो जिससे क्या होगा, ये जो जेंडर रूढ़िवादिता है इसको कम करने में मदद होगी। तो ये ऑप्शन फोर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यापकों को कक्षा में बहुभाषिता को समझना चाहिए। Multilingualism is a classroom needs to be understood as blank by the teachers. एक गुण और साधन के रूप में, एक रुकावट के रूप में, एक समस्या के रूप में, या फिर एक व्यवस्थागत मुद्दा इसके रूप में। तो हम बहुभाषिता को साधन के रूप में लेते हैं, एक रिसोर्स के रूप में लेते हैं। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बहुभाषिता है वह एक एसेट है और रिसोर्स है, एक गुण है और साधन है, किसके लिए, आपके अध्यापन सामग्री के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल केंद्रित कक्षा वह है जिसमें a child centred classroom is one in which. हमने पढ़ा था कि बच्चे को केंद्र में रख करके, चाइल्ड को सेंटर में रख करके हमारी सारी एक्टिविटी होती हैं जिसके द्वारा बच्चा स्वयं अपने ज्ञान का निर्माण कर सके, तो उस कक्षा को बोला जाता है फ्रेंड्स बाल केंद्रित कक्षा या फिर चाइल्ड सेंटर्ड क्लासरूम। तो ऑप्शन है आपके सामने, अध्यापक केवल पाठ्य पुस्तक के ज्ञान के स्रोत के लिए उपयोग करता है, तो ऐसा नहीं है, केवल पाठ्य पुस्तक से ज्ञान का निर्माण नहीं हो सकता, केवल टेक्स्ट बुक से उसके नॉलेज को इम्प्रूवमेंट नहीं कर सकते हैं। अध्यापक बच्चों को उनकी क्षमता के आधार पर वर्गीकृत करता है, तो बच्चे को हम वर्गीकृत नहीं करते, बच्चे को हम क्या अलग नहीं करते, सेग्रीगेट नहीं करते, तो ये भी नहीं होगा। बच्चों के व्यवहार को निर्देशित करने के लिए अध्यापक पुरस्कार और दंड का प्रयोग करता है, तो पुरस्कार और दंड भी हम बच्चों को नहीं देते हैं। अध्यापक लचीला है, अध्यापक लचीला है और प्रत्येक बच्चों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करता है, तो यही सही हो जाएगा। The teacher is flexible and caters to needs of individual children. एक एक बच्चे की आवश्यकताओं को ध्यान में रख करके अपने अध्यापन को करवाएं और बच्चे को जो जरूरतें हैं उसको पूरा करें, तो यही शिक्षा क्या कहलाती है, बाल केंद्रित शिक्षा। और यही बाल केंद्रित कक्षा का एक गुण होता है। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर फ्रेंड्स हो जाएगा। नेक्स्ट, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में सांस्कृतिक उपकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं? सांस्कृतिक उपकरण तो आपको पता है कि जो सांस्कृतिक उपकरण या फिर सामाजिक सांस्कृतिक का जो सिद्धांत है वह किन के द्वारा दिया गया है? लेव वाइगोत्स्की के द्वारा। और लेव वाइगोत्स्की ने ही कहा था कि बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण अपनी समाज में करते हैं और उनके लिए जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं वह आपके कल्चरल टूल्स हैं या फिर जो सामाजिक उपकरण हैं, यह आपकी निर्माण ज्ञान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ऑप्शन वन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, आंशिक दृष्टि वाले विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी अधिगम सामग्री उपयुक्त नहीं है? ऐसा बच्चा जिसके कम उसको दिखाई देता है तो कौन सा इसमें उपागम सही नहीं है या उसके लिए उपयुक्त नहीं है? तो बड़े आकार की मुद्रित पुस्तकें तो ये उसके लिए उपयोगी हो सकती हैं। त्रिविमीय नक्शे और चार्ट उसके लिए उपयोगी हो सकते हैं। बोलती पुस्तकें और स्पर्शीय सूचना पट ये भी उसके लिए उपयोगी हो सकता है। छोटी मुद्रा वाली जो कार्य सीट है, स्मॉल प्रिंटेड वर्क सीट है, वह उसके लिए उपयोगी साबित नहीं होंगी। इससे उसको पढ़ने में कठिनाई होगी, तो यह इसके लिए उपयोगी नहीं है। यही हमारा ऑप्शन फोर राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। Next question friends, friends I hope ये सारे क्वेश्चन आपको पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगामी जो भी वीडियो होगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा, तो सारी वीडियोस आपको मिलने लगेंगी। तो आइए आगे का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। समावेशी शिक्षा के पीछे अंतर्निहित विचार है। समावेशी शिक्षा का एक तरीके से क्या भूमिका है आपके अधिगम प्रक्रिया में, क्या उसका उद्देश्य है, है ना? तो बच्चों की उनकी योग्यता के आधार पर पृथक करना, व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान करना। तो समावेशी कक्षा का एक लक्षण होता है, एक उद्देश्य होता है कि सभी बच्चों को एक साथ बैठा करके, चाहे वह लड़का हो लड़की हो, किसी भी परिवेश से आते हो, सभी को एक साथ बैठालना है, ना कि हमें उनको पृथक करना है, ना कि हमें उनको सेग्रीगेट करना है। तो ये इसका नहीं होगा। बच्चों की अक्षमताओं के आधार पर उनकी सीमाओं की पहचान करने के लिए नामांकित करना। बच्चों की लेबलिंग हम नहीं करते हैं, बच्चों को हम अलग थलग करने की बात नहीं करेंगे, तो ये भी नहीं होगा। अलग अलग अक्षमताओं वाले बच्चों के लिए विशिष्ट शैक्षणिक संस्थानों का प्रावधान। फिर से अलग शैक्षिक संस्थान में भेजेंगे आप, स्पेशल एजुकेशन इंस्टीट्यूट में भेजेंगे तो बच्चों को अलग करने की बात की जाएगी, इसमें सभी बच्चे एक साथ बैठ करके नहीं सीख पाएंगे। दार्शनिकता कि सभी बच्चों को नियमित विद्यालय में समान शिक्षा पाने का अधिकार है। The philosophy that all children have to have a right to get equal education in regular school. यही इसका सही उद्देश्य है कि सभी बच्चों को एक साथ बैठ करके जो सामान्य स्कूल है, सभी के लिए जो स्कूल बने हैं उसमें बैठ करके शिक्षा का अधिकार देती है कौन सी? समावेशी शिक्षा या समावेशी कक्षा। ऑप्शन फोर इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिभाशाली और सृजनात्मक बच्चों की आवश्यकताओं को किस प्रकार संबोधित किया जा सकता है? चुनौतीपूर्ण कार्य और नीरसता दूर करने वाले क्रियाकलाप देकर, वे प्रश्न देकर जिनमें अभिमुखी चिंतन की आवश्यकता होती है, प्रश्न हल करने के लिए विशिष्ट निर्देश उपलब्ध कराकर और रटने पर आधारित परीक्षा देकर। तो हम रटने पर आधारित परीक्षा नहीं देते हैं तो ये गलत हो जाएगा। प्रश्न हल करने के लिए विशिष्ट निर्देश, बच्चे यहाँ पे स्वतंत्र रूप से नहीं सीख पाएंगे अगर आप उनको निर्देश दे के रखेंगे तो ये गलत हो जाएगा। वे प्रश्न देकर जिनमें अभिमुखी चिंतन की आवश्यकता होती है तो ये भी गलत हो जाएगा। वैसे तो ये सही है, बाकी इससे अच्छा आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है कि आप उनको चैलेंजिंग कार्य या फिर चुनौतीपूर्ण कार्य देंगे और नीरसता दूर करने के लिए क्रियाकलाप देंगे, तो यही सही हो जाएगा। Giving challenges, challenging task and activities to prevent boredom, option one इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या होगा कि बच्चे अपने सृजनात्मकता का, अपनी क्रिएटिविटी का उपयोग करेंगे, निर्माण करेंगे, तो ये इसका बेस्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पठन वैफल्य बच्चों की पहचान किस प्रकार की जा सकती है? डिसलेक्सिया वाले बच्चों की पहचान किस प्रकार की जाती है? तो हमने अधिगम जो विकार हैं, अधिगम विकार के बारे में पढ़ा था, ये बहुत बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, डिस्कैलकुलिया, ये सारे आपने पढ़े रखे हैं। तो यहाँ पे जो पढ़ने वाला जो विकार है, पठन विकार है या फिर डिसलेक्सिया है, यह किस तरीके से इसकी पहचान कर सकते हैं? उनके सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों को जान करके गलत हो जाएगा। पूर्ण शारीरिक स्वास्थ्य परीक्षण के द्वारा गलत हो जाएगा। उनके पढ़ने और लिखने की कौशलता के विश्लेषण से, तो अगर बच्चा पढ़ नहीं पाता, सही तरीके से लिख नहीं पाता, तो पढ़ने लिखने की कौशलता से जो विश्लेषण करके आप पठन वैकल्य को समझ सकते हैं। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, analysing their reading and writing skills, तो इससे हमें डिसलेक्सिया का पता चल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिकूल परिस्थिति और वंचित पृष्ठभूमि वाले अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है? तो आपको ऐसा बताना है जो यहाँ पे प्रभावशाली नहीं है, not effective strategy, इसको बताना है। अधिगमकर्ताओं से बातचीत करके उनकी आवश्यकताओं और उनके सम्मुख आई चुनौतियों को समझना, ये तो उनके लिए प्रभावी हो सकता है। अधिगमकर्ताओं को विद्यालय के बाहर ट्यूशन पढ़ाने के लिए कहना जिससे कि अध्यापक को उन पर अधिक ध्यान ना देना पड़े, तो ये कोई बात होती नहीं है, तो यही गलत हो जाएगा, मतलब यही हमारा आंसर हो सकता है। विद्यार्थियों को संतुलित चुनौतीपूर्ण लक्ष्यों के प्रति अभिप्रेरित करना और उपर्युक्त शिक्षण सहायता उपलब्ध कराना, ये सही है। ये प्रतिभाशाली जो प्रभावशाली पद्धति होगी आपके शिक्षण प्रक्रिया में। क्रियाकलापों के लिए सहयोगी समूह बनाना और विद्यार्थियों को एक दूसरे के साथ समर्थन और प्रोत्साहित करने के लिए प्रेरित करना, तो ये भी इसकी क्या हो जाएगी एक, जिससे यहाँ पे कोलैबोरेशन बढ़ेगा, बच्चों के बीच में सहयोग की भावना बढ़ेगी, तो ये भी प्रभावी तरीका हो जाएगा। जो प्रभावी तरीका नहीं होगा ऑप्शन टू होगा। बच्चों को ट्यूशन के लिए बाहर भेजना, ये कोई स्ट्रेटेजी आपकी नहीं हो सकती, तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बच्चों के अधिगम में शारीरिक स्वास्थ्य और संवेगात्मक अवस्था का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, तो ऐसा नहीं है। एक महत्वपूर्ण भूमिका है, तो ये हो सकता है। कोई आपसी संबंध नहीं है, तो ये गलत है। और संवेगी अवस्था की भूमिका नगण्य है, तो ऐसा नहीं है। बच्चों के अधिगम में शारीरिक स्वास्थ्य और संवेगिक अवस्था की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। Plays an important role in their learnings, दोनों अपनी हैं, जो इमोशंस हेल्थ है और जो फिजिकल हेल्थ है, दोनों एक साथ भूमिका निभाते हैं, इम्पोर्टेंट रोल निभाते हैं लर्निंग के अंदर, तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए अध्यापिका को क्या करना चाहिए? इसके अंदर आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट सही हैं। चार स्टेटमेंट आपको दिए हैं। विद्यार्थी की सहायता करनी चाहिए कि वे अपने मनोभाव और अभिप्रेरणाओं को सुव्यवस्थित करें, तो बिल्कुल बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए, उनको सहायता करना चाहिए जिससे बच्चे अपने इमोशंस को और मोशन मोटिवेशन को बनाए रखें, तो ये करना चाहिए। विद्यार्थियों को उनके प्रदर्शन के आधार पर वर्गीकृत, नामांकित करने योग्य आधारित समूह बनाने चाहिए। तो हम अभी सीख के आए हैं कि हम बच्चों को वर्गीकृत नहीं करेंगे, उनकी लेबलिंग नहीं करेंगे।
विद्यार्थियों में संवाद और परिचर्या को प्रोत्साहित करना जिनसे वे बहु परिप्रेक्ष्य करने में सशक्त हों, तो बिल्कुल ऐसा भी हम कर सकते हैं। कक्षा में विविधता की उपेक्षा करके शिक्षण की मानक स्टैंडर्डाइज्ड मेथड को अपनाना चाहिए। स्टैंडर्डाइज्ड मेथड को आप क्या करेंगे, अपने शिक्षक शिक्षण प्रक्रिया में रखेंगे, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब ऑप्शन मतलब स्टेटमेंट थ्री और वन, वन और थ्री दोनों सही हैं, तो ऑप्शन वन में ये दोनों मिल जाएंगे। ऑप्शन वन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। स्टेटमेंट वन और थ्री दोनों सही हो जाएंगे फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन, अधिगम एक खालिस्तान और खालिस्तान प्रक्रिया है। तो अधिगम जटिल और सक्रिय प्रक्रिया है, सरल और रैखिक है, सरल और व्यक्तिगत है, जटिल और निष्क्रिय है। तो निष्क्रिय तो नहीं है और सरल भी नहीं है। अधिगम एक जटिल और सक्रिय प्रक्रिया है। Learning is a complex and active process. Option one इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, अपनी कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषाई विविधता को खालिस्तान करना चाहिए। भाषाई विविधता है या फिर जो आपका लैंग्वेज, मल्टी लैंग्वेज वाला जो फंक्शन अभी हम ऊपर पढ़ के आए हैं वही इसमें पूछा है कि अगर आपके कक्षा में अधिक पृष्ठ भाषाई पृष्ठभूमि वाले बच्चे हैं तो आपको उसको क्या करना चाहिए, टालना चाहिए नहीं, आप उसको डिसमिस नहीं कर सकते, इग्नोर भी नहीं कर सकते, मतलब उपेक्षित भी नहीं कर सकते और अनदेखा निगलेक्ट भी नहीं कर सकते। हमें उसको समझना चाहिए, हमें उसको एक तरीके से क्या करना चाहिए, एक साधन के रूप में लेना चाहिए। तो उसके लिए हमें उस जो है बहुभाषिता को एक तरीके से एक साधन के रूप में लेने के लिए उसको समझना चाहिए। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए खालिस्तान वातावरण की रचना करनी चाहिए बजाय खालिस्तान वातावरण के। तो हमें प्रतिस्पर्धी वातावरण की बात हम करते नहीं हैं, तो ये दोनों तो नहीं हो जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा कि हमें एक सहयोगिक वातावरण की रचना करनी चाहिए बजाय प्रतिस्पर्धी वातावरण के। तो कोलैबोरेटिव एनवायरनमेंट की हमें क्या करनी चाहिए, बनाना चाहिए और कंपटीशन को हमें क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण विद्यार्थी को अधिगम के लिए अभिप्रेरित करने के लिए प्रभावशाली पद्धति है। तो पाठ उपलब्ध कराना, विशेषकर जब विद्यार्थी कोई नया कौशल सीख रहे हों। तो पाठ इसके बारे में हम रेगुलर पढ़ रहे हैं। स्कैफोल्डिंग से आपको एक ना एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो जब बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है और अपने ज्ञान के निर्माण के दौरान उसको किसी स्थिति में सहायता की जरूरत पड़ती है या फिर सहारे की जरूरत पड़ती है, तो इसी सहारे को बोला जाता है क्या? पाड़। इसी को बोला जाता है पाड़, इसी को बोला जाता है मचान, या फिर इसी को बोला जाता है स्कैफोल्डिंग। तो जब उसको जरूरत पड़ती है तो हमें क्या करना चाहिए? स्कैफोल्ड करना चाहिए, हमें उसके लिए पाड़ प्रदान या सहायता प्रदान करनी चाहिए। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी ऑप्शन को भी देख लेंगे। सीखने से ज्यादा कार्य पूर्ण करने पर बल देना, ऐसा गलत है। कार्य पूर्ण हो जाएगा और वह कुछ सीख नहीं पाएगा तो उसका सीखना अर्थहीन हो जाएगा। बेकार्य देना जो कि बहुत सरल हो, तो इससे क्या होगा, उसकी क्षमता में कमी आएगी। प्रतियोगिता के लिए बहुत से अवसर उत्पन्न करना, तो प्रतियोगिता में बच्चा अपने प्रदर्शन उन्मुखी लक्ष्यों को देखेगा, अपने परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गोल्स को देखेगा, यहाँ पे वह सीख नहीं पाएगा। तो ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बच्चों के चिंतन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? Not correct वाला ऑप्शन यहाँ पर ढूंढना है। बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे में स्वयं अपने सिद्धांतों की रचना करते हैं, तो बिल्कुल सही है। जो जिसे हम नाइव कंसेप्ट कहते हैं, है ना, नाइव कंसेप्ट कहते हैं। बच्चा कहीं भी जाता है और उस चीज को अपने अकॉर्डिंग उस पर चिंतन करके उसको अपने हिसाब से बताता है कि ये ऐसा बना होगा, तो उसके बारे में स्वयं की जो उसकी है अपनी सोच होती है, अपना फिनोमिना होता है, तो ये इसका सही होगा। बच्चे संप्रत्यों को स्वयं नहीं सोच सकते और अध्यापक की मूल भूमिका उन्हें जानकारी उपलब्ध कराना है, तो ये गलत हो जाएगा कि बच्चे कुछ सोच नहीं सकते हैं। तो यही हमारा आंसर हो सकता है क्योंकि हमें नहीं वाला इसमें छांटना था। नेक्स्ट, बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे में सक्रियतापूर्वक सोचते हैं, उनमें अन्वेषण की लालसा होती है, बिल्कुल जिज्ञासा उनमें होती है। बच्चे अपने आसपास की वस्तुओं को जानने के लिए जन्मजात जिज्ञासु होते हैं, ठीक है, आर बॉर्न विथ क्यूरियोसिटी, बिल्कुल सही है। तो जो चिंतन के संबंध में सही नहीं है वह है ऑप्शन टू, ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बच्चों का विद्यालय में असफल होना किस बात का प्रतीक होता है? फेलियर इन स्कूल क्या बताएगा? प्रस्तावित करता है कि वंचित पृष्ठभूमि वाले बच्चों में अधिगम का सामर्थ्य नहीं है, ऐसा नहीं है। बच्चा कहीं किसी भी पृष्ठभूमि से आता है वह उसमें अधिगम करने का सामर्थ्य होता है। निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकताओं और रुचियों की पूर्ति करने में समर्थ नहीं है, तो यही सही हो जाएगा। जो विद्यालय है वह बच्चों की रुचियों को नहीं जान पा रहा, उनको जो अधिगम संबंधी चीजें हैं उसको देने में असमर्थ हो रहा है। साबित करता है कि बच्चों में अनुवांशिकी पैदाइशी कमियां हैं, तो ऐसा नहीं है। सूचित करता है कि अभिभावकों में अपने बच्चों के अधिगम में सहायता करने का सामर्थ्य नहीं है, तो ये भी गलत हो जाएगा। सही होगा आपका option two, indicates the school has not been able to cater to the needs and interests of these children. Option two right answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, समूह में एक दूसरे को पढ़ाने और सहायता करने से बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रियाओं पर अपेक्ष आपेक्ष कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तरीय उच्च स्तर पर पहुंच सकते हैं, तो ये हो सकता है इसका। बच्चों में भ्रांति उत्पन्न हो सकती है, कैसे? बच्चा अप जो उसको आता है दूसरों को पढ़ाने से उसको भ्रांति उत्पन्न थोड़ी होगी, तो ये गलत हो जाएगा। बच्चों का ध्यान भंग हो सकता है, ये भी गलत हो जाएगा। बच्चों में प्रतिस्पर्धात्मक प्रवृत्ति उत्पन्न होगी, ये गलत हो जाएगा। ऐसा करने से बच्चों में सहयोगात्मक प्रवृत्ति उत्पन्न होगी, ना कि प्रतिस्पर्धात्मक। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। Are able to reflect on their own thought process and shift to a higher level of cognitive activity, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक खालिस्तान कक्षा में अध्यापिका अपनी शिक्षा शास्त्र व आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती है, तो वह कौन सी कक्षा का उदाहरण है? ऑप्शन वन है अध्यापक केंद्रित, तो गलत हो जाएगा। प्रगतिशील हो सकता है, पाठ्य पुस्तक केंद्रित, ये भी गलत हो जाएगा, और व्यवहारवादी भी गलत हो जाएगा। तो एक प्रगतिशील कक्षा में, या फिर हम बोल सकते हैं एक प्रोग्रेसिव क्लासरूम में ऐसा होता है कि बच्चे की जरूरत के हिसाब से अपनी विधियां अपने जरूर व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती रहती हैं। नेक्स्ट, विकास के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बच्चों में के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएं होती हैं, तो बिल्कुल बच्चे विभिन्न तरीके से बच्चों का विकास होता है, तो ये हो सकता है। संसार के सभी बच्चों का विकास एक ही क्रम में सुनिश्चित समय से होता है, तो गलत है। अलग-अलग समय पर अलग-अलग बच्चों में विविधता हो सकती है विकास के संबंध में। विकास सुरुचिपूर्ण सुव्यवस्थित समूह की अवस्थाओं में पूर्व निश्चित अनुवांशिक घटकों के कारण होता है, तो ऐसा नहीं है।
विकास अनुवांशिक घटकों पर तो निर्भर करता है, साथ ही साथ उसके पर्यावरणीय या फिर उसके जो वातावरण है उस पर भी निर्भर करता है। विकास एक सरल और एक दिशीय प्रक्रिया है, तो विकास जटिल होता है, ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन वन इसका सही आंसर हो जाएगा। There is a lot of cultural diversity in development of children, option one इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मध्य बाल्यावस्था की अवधि का प्रमुख प्रमाण चिन्ह कौन सा है? मध्य बाल्यावस्था में कैसे आप पता सक, बता सकते हैं, कौन सी क्रियाकलाप के द्वारा बता सकते हैं कि बच्चे अभी मध्य बाल्यावस्था में हैं? तो प्रतीकात्मक खेल का उभरना, तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से मूर्त है, पेशीय कौशल और समग्र शारीरिक वृद्धि का तेजी से विकास, विज्ञान तर्क, अमूर्त तर्क से सोचने की क्षमता विकसित। तो ये तो आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में आता है। पेशीय कौशल और समग्र शारीरिक वृद्धि में तेजी से विकास ये किशोर अवस्था में आता है, और तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से अमूर्त है। तो यही हमने पढ़ा था, एक क्वेश्चन पूछा था जिसमें ये तर्क दिया था और आपसे पूछा था कौन सी अवस्था का आ, ये बालक है। तो मध्य अवस्था में क्या होता है, तर्क विचार, तर्क संगत विचारों का विकास होता है, लेकिन वह विचार कैसे होते हैं, मूर्त रूप में वह विचार विकसित होते हैं। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, development of logical thought that is concrete in nature, option two इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय की कोई भूमिका नहीं है, गलत। बहुत कम भूमिका है, गलत। प्राथमिक कारक है, प्राथमिक कारक तो परिवार होता है, उसके माता पिता होते हैं, और विद्यालय होता है द्वितीयक कारक, सेकेंडरी एजेंट होता है आपके सोशलाइजेशन के लिए। तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तावित किया कि बच्चों का चिंतन गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है? तो किसके द्वारा किया गया फ्रेंड्स? जीन पियाजे के द्वारा ऐसा कहा गया कि जो बच्चों का चिंतन है वह गुणात्मक रूप से अलग होता है वयस्कों की तुलना में। मात्रात्मक रूप से तो समान होता है, मात्रात्मक रूप से बच्चों में और वयस्कों में ये समान होता है कि ऐसा नहीं है कि बच्चों के अंदर चिंतन या फिर विचार नहीं आते हैं, उतने ही विचार आते हैं जितने वयस्क के अंदर आते हैं, लेकिन उनका गुणात्मक रूप अलग अलग हो सकता है। बच्चे अपना नेव कंसेप्ट के द्वारा जो अपने अपने विचार हैं, मूल विचार है, मूल अवधारणाएं हैं, उनके हिसाब से अपने विचारों को देंगे, लेकिन वयस्क अपनी समझ के द्वारा उस विचारों को दे सकते हैं। तो गुणात्मक अंतर उनमें होता है, मात्रात्मक रूप से वह क्या होते हैं, एक से होते हैं। तो यह कहा था किसके द्वारा, जीन पियाजी के द्वारा। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स I hope जो हमने CDP के 30 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आगामी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम सब्जेक्ट वाइज भी क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। आपने अगर मेरी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप उनको देख सकते हैं। तो आपसे जल्दी मिलते हैं इसी तरीके की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।